नमस्कार दोस्तों, पावर स्टार पवन सिंह ने एक वीडियो बनाया था और वीडियो के माध्यम से उन्होंने काराकाट की जनता को संबोधित करते हुए बताया था कि मैं आ रहा हूं काराकाट इलेक्शन लड़ने, चुनाव लड़ने। जी हां दोस्तों, 30 से 40 सेकंड का वह वीडियो था, लेकिन उस वीडियो को दो बार एडिट किया गया था। मींस उस वीडियो में दो बार कट लगा था। हो सकता है पवन सिंह बोल ना पाए हो सही से, इसलिए कट लगा हो, या फिर और कोई रीजन हो सकता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कोई और रीजन है, क्योंकि इतने मजे कलाकार हैं, उन्हें एक बार अगर कोई डायलॉग दिया जाता होगा तो वो फटाक से बोल देते होंगे, जो भी रीजन हो। लेकिन उस वीडियो को देखने के बाद बहुत से लोगों ने, आम जनता ने पवन सिंह की खिंचाई कर दी है। जी हां दोस्तों, एक एक करके आएगा, आप देखते रहिएगा। और अब आप यह जरूर सोचिएगा कि क्या पवन सिंह ने चुनाव लड़के कोई गलती कर दी है या फिर नहीं, ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं। जरा देखिए किस तरीके से जब पावर स्टार पवन सिंह ने लोगों को संबोधित किया काराकाट की जनता को, तो कैसे उनकी टांग खिंचाई कुछ लोग करने लगे। एक भाई साहब लिखते हैं कि अभिनेता बनके रहिए, नेता क्यों बनना चाहते हैं। तो वहीं एक भाई साहब कमेंट करते हैं, चुनाव के समय काराकाट याद आ रहा है, मतलबी इंसान है ये। अगले भाई साहब कमेंट करते हैं, डायलॉग अच्छा मारता है। तो वहीं एक भाई साहब लिखते हैं, पवन सिंह अपने पांच साल के कार्यकाल में कितना गाना गाएंगे और कितना जनता के बीच जाएंगे, बस यही देखना है। तो वहीं एक शख्स कमेंट करते हैं और कहते हैं, आवाज तो ऐसे निकाल रहा है जैसे लग रहा है कि कब्ज हुआ है। तो वहीं एक भाई साहब कमेंट करते हैं कि काराकाट के विकास के लिए क्या रोड मैप है, क्या प्राथमिकता होगी आपकी, हम लोगों को सांसद भवन में बोलने वाला नेता चाहिए, नचनिया बजनिया नहीं चाहिए। तो वहीं एक भाई और कमेंट करते हैं और कहते हैं कोई वोट नहीं देगा पवन सिंह को। तो एक भाई और आगे बढ़ के कमेंट करते हैं, तुम हार जाओगे पवन सिंह। एक भाई और कमेंट करते हैं, नाटक अश्लील गायक समाज का दर्पण नहीं होना चाहिए, या तो बीजेपी या इंडिया, आरजेडी को वोट दो भाइयों। तो वही एक शख्स और कमेंट करते हैं, कहते हैं काराकाट में आपकी जरूरत नहीं है, काराकाट में आपकी बिल्कुल जरूरत नहीं है। तो वहीं एक शख्स और कमेंट करते हैं, तुम हारेगा बाबू, ये नाचने गाने का प्रोग्राम नहीं है। तो आगे एक कमेंट और आता है, आपके चक्कर में कोई तीसरा ही निकलेगा, ये कुछ और ही थॉट लगा रहे हैं। आगे से कमेंट और आता है, काराकाट में क्यों आ रहे हैं, आपके लिए आरा ठीक है, यहां कोई जगह नहीं है, जब आप अपनी पत्नी को छोड़ सकते हैं तो जनता को क्या भलाई करेंगे, पहले तो काराकाट याद नहीं आया आपको, तो फिर आरा जाइए ना, जब आपका जिला आप पर विश्वास नहीं है तो हम लोग आप पर विश्वास कैसे करें। इन्होंने बहुत बड़ा सवाल उठाया है कि जब आपको निर्दलीय ही लड़ना था तो आप कहीं से लड़ सकते थे, तो आपके लिए सबसे बेस्ट आपका जिला आरा था, बीजेपी से तो अभी आप लड़ नहीं रहे हैं, तो काराकाट ही आपने क्यों चुना? ये बहुत बड़ा प्रश्न उठा रहे हैं कि आप आरा से भी लड़ सकते थे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप जब भारतीय जनता पार्टी से टिकट मांग रहे थे तो आरा की सीट आपकी फेवरेट सीट थी, तो फिर काराकाट ही क्यों, इसलिए सवाल उठा रहे हैं।
आगे एक शख्स और लिखते हैं, मत आओ इज्जत बिगड़ जाए, ठेठ भाषा में कि आप यहां मत आओ इज्जत आपकी बिगड़ जाएगी। आगे एक भाई साहब और लिखते हैं कि यह तमिलनाडु नहीं बिहार है, यहां हवाबाजी नहीं चलती, जमानत जब्त होगा। तो आगे एक भाई साहब और लिखते हैं, बॉलीवुड एक्टर सुनील शेट्टी ने बोला था धरती मेरी मां है, इस तरह के शब्द सुनने और बोलने में ही अच्छे लगते हैं। टावर वाला नचनिया बोल रहा है धरती से भारी मेरी मां है, ऐसे शब्द ना तो सुनने में अच्छा लगता है ना तो लिखने में अच्छा लगता है। अरे बेवकूफ नचनिया, तू तो वाकई में नचनिया है रे, तेरे को इतना भी पता नहीं कि धरती भारी होता है या मां भारी है। धरती और मां दोनों पूजनीय है, इसमें भारी हल्का वाला बात कहां से आ गई? जब तेरे को इतना ज्ञान नहीं है तो फिर तुम ठुमका लगाने के अलावा किसी काम के नहीं हो। ये थोड़ा गुस्से में आ गए। आगे एक भाई और कमेंट करते हैं, आके क्या कर लोगे भाई, वैकेंसी नहीं है। ये तो वैकेंसी ही फुल बता रहे हैं। आगे एक भाई साहब और कमेंट करते हैं, आरा से क्यों नहीं साहब, क्योंकि आप पब्लिक को पागल समझते हैं। आगे एक कमेंट और आता है, अब तक कितनी शादी किए हो और कितने को तलाक दिए हो ये बताओ। देश का दुर्भाग्य है कि तुम जैसे लोगों को टिकट मिलने लगा है। शायद इन्हें ये नहीं पता है कि आप निर्दलीय लड़ रहे हैं, इन्हें ऐसा लग रहा है कि आप किसी पार्टी से लड़ रहे हैं। आगे एक कमेंट और आता है, तुम चुनाव जीतने के बाद मुंबई में रहोगे। तो ऐसे बहुत से कमेंट्स हैं जो पवन सिंह के खिलाफ हैं, पवन सिंह के ऊपर तंज कस रहे हैं और ये सब आम जनता है, कोई पार्टी वाले नहीं है। ये वीडियोस में जाके कमेंट्स करते हैं क्योंकि ये आपसे मिल नहीं सकते, आपसे बात नहीं कर सकते। पत्रकार कुछ हैं जो आवाज उठाते हैं, कुछ आवाज नहीं उठाते। हालांकि इसी वीडियो में बहुत से लोग पवन सिंह की तारीफ भी कर रहे हैं, पवन सिंह जिंदाबाद लिख रहे हैं, पावर ना घटी लिख रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि मेरा पूरा परिवार पवन सिंह को वोट करेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं काराकाट से नहीं बिलोंग करता, काराकाट की लोकसभा में मेरा अधिकार वोट देने का नहीं है, मैं कहीं और से हूं, लेकिन अगर अधिकार होता तो पवन सिंह को ही वोट देता। बहुत से लोग पवन सिंह का समर्थन भी कर रहे हैं, लेकिन प्रश्न यह उठता है कि जब आप निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, किसी छाप से नहीं आ रहे हैं, तो आपने आरा को क्यों नहीं चुना? क्या आपको आरा पे भरोसा नहीं या आरा वालों को आप पे भरोसा नहीं? यह प्रश्न उठता है और पवन सिंह को इसका कहीं ना कहीं जवाब देना चाहिए। और बात, जब पवन सिंह खुद इतना कम बोलते हैं तो आखिर प्रश्न यह भी उठता है कि भविष्य में जब उन्हें जनता संसद में भेजेगी तो वो काराकाट की जनता की समस्या को कैसे उठाएंगी? जब 30 से 40 सेकंड की वीडियो में दो दो बार कट लगता है, एडिट होता है, तो जब 50-50 मिनट, डेढ़ डेढ़ घंटे, दो दो घंटे उन्हें चुनाव प्रचार करना होगा, आवाज उठानी होगी, तो कैसे उठाएंगे? क्या वहां भी मंच में गाना गाएंगे? वहां आखिर क्या करेंगे? क्या उन्हें काराकाट की समस्या के बारे में पता है?
जब बिहार के लोग तेजस्वी यादव को नौवीं फेल कहते हैं, अंगूठा छाप कहते हैं, तो क्या पवन सिंह को एक्सेप्ट करेंगे? पवन सिंह आखिर कितने पढ़े लिखे हैं? उन्होंने खुद कहा है कि मैंने तो आज तक कोई परीक्षा ही नहीं दी है। तो क्या Karakat की जनता मात्र पवन सिंह को इसलिए चुनेगी क्योंकि वो बहुत अच्छा गाते हैं, या फिर इसलिए चुनेगी कि उनका विकास हो सके? प्रश्न बहुत सारे हैं, लेकिन पवन सिंह मिलेंगे कहां, पूछेगा कौन और ये पूछने का काम करेगा कौन? आप पूछने का काम कर सकते हैं। जब आपके क्षेत्र में आएंगे तो पवन सिंह से आप बहुत सारे प्रश्न पूछ सकते हैं, जैसे ये भाई लोग कमेंट्स कर रहे हैं वीडियो में। खैर, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, अपनी राय जरूर दीजिए। अब पवन सिंह जीतेंगे या हारेंगे वो तो समय के गर्भ में है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पवन सिंह की जीत इतनी आसान नहीं होगी, उन्हें बहुत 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 और बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आप लोग क्या सोचते हैं इस विषय में, अपनी राय हमें कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।